Hello everyone, this is Shiva and welcome to my YouTube channel. Guys, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक नई इंटरेस्टिंग English Story जिसमें हम इंग्लिश के नए नए word meaning सीखेंगे और उन वर्ड्स को सही तरीके से पढ़ना सीखेंगे और इस स्टोरी में जितने भी सेंटेंसेस आने वाले हैं उन सभी सेंटेंसेस का एक एक वर्ड के थ्रू हिंदी जानेंगे। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आप इस स्टोरी में जितने भी word meaning सीखते हैं वे सभी word meaning आपको वीडियो के लास्ट में देखने को मिलेगा और मैं ये प्रॉमिस करता हूं कि आपको इस वीडियो से इंग्लिश सीखने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो चलिए आज की स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। स्टोरी का टाइटल है The Dacoit And The Fish. Dacoit का मतलब होता है डाकू, एंड यानी और, the fish यानी मछली, यानी कि ये स्टोरी है एक डाकू और मछली की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Once upon a time. Once upon a time का मतलब होता है बहुत समय की बात है या बहुत समय पहले की बात है। इन यानी में, अरेबियन यानी एक स्थान है, अरेबियन सिटी यानी शहर। अरेबियन शहर में बहुत समय पहले, एन यानी एक, अट्रोसियस, अट्रोसियस का मतलब है बहुत दुष्ट यानी कि अति दुष्ट। डेकॉइट, डकॉइट का मतलब होता है डाकू। लिव्ड यानी रहता था। यहाँ पर लीव की सेकंड फॉर्म लिव्ड है, क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, यहाँ पर लीव की सेकंड फॉर्म लिव्ड है। लीव मतलब होता है रहना। पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ एक समय की बात है, अरेबियन सिटी में एक अति दुष्ट डाकू रहता था। विद यानी के साथ, हिज यानी अपने, इनॉर्मस, इनॉर्मस मतलब होता है विशाल या बड़ा, सोल्जर्स यानी सिपाही। पूरे सेंटेंस का मतलब है एक बार की बात है, अरेबियन सिटी में एक बहुत दुष्ट डाकू अपने विशाल सोल्जर्स यानी सिपाहियों के साथ रहता था। और यानी एक, डिप्लोरेबल, डिप्लोरेबल यानी दर्दनाक, एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर मतलब होता है माहौल, परवेडेड यानी सभी जगह फैल जाता था। यहाँ पर P E R V A D E, pervade का मतलब होता है सभी जगह फैल जाना। परवेड की सेकंड फॉर्म परवेडेड है, परवेडेड मतलब होता है सभी जगह फैल जाता था। क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है इसलिए परवेड की सेकंड फॉर्म परवेडेड का यूज हुआ है। तो एक दर्दनाक माहौल फैल जाता था। विद यानी से, विद का मतलब होता है के साथ या से, से हिज यानी उसके, किसके, उस डकैत के, प्रिवेंस यानी उपस्थिति, प्रिवेंस यानी उपस्थिति, उसकी उपस्थिति से एक दर्दनाक माहौल सभी जगह फैल जाता था। व्हेन यानी जब, ही यानी वो, यूज टू, यूज टू का मतलब होता है जब कोई व्यक्ति पास्ट में यानी बीते हुए कल में कोई कार्य करता था तो उस सेंटेंस में यूज टू का यूज होता है। हालांकि सभी सेंटेंसेस पास्ट में ही है, पर सभी सेंटेंसेस में यूज टू का यूज नहीं होता है। कुछ सेंटेंसेस में, एक या दो सेंटेंसेस में आपको देखने को मिलेगा।
यूज टू पास, पास मतलब होता है गुजरना, यानी कि जब वो गुजरता था कहाँ से, एनी यानी किसी, विलेज यानी गांव, ऑफ यानी का, अरेबियन यानी अरेबियन एक स्थान है, सिटी यानी शहर। पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ जब वो अरेबियन सिटी के किसी गांव से गुजरता था तो एक दर्दनाक माहौल सभी जगह फैल जाता था उसके आने पर, यानी उसके उपस्थिति में। बिकॉज यानी क्योंकि, ही यानी वो, ब्रूटली यानी ब्रूटली का मतलब होता है बेरहमी से, क्योंकि वो बेरहमी से स्नैच्ड, स्नैच का मतलब होता है छीनना, उसकी सेकंड फॉर्म है स्नैच्ड, स्नैच्ड यानी छीन लेता था। ऑल यानी सभी, द वैल्यूएबल, वैल्यूएबल का मतलब होता है कीमती, थिंग्स यानी चीज़ें, सभी कीमती चीज़ें छीन लेता था। अलॉन्ग विद, अलॉन्ग विद का मतलब होता है साथ में, ये दोनों एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। अलॉन्ग विद का मतलब होता है साथ में, किसके साथ में, मनी यानी पैसे के साथ में, यानी कि वो पैसे के साथ में सभी वैल्यूएबल यानी कीमती चीज़ें बेरहमी से छीन लेता था। किससे छीन लेता था, फ्रॉम यानी से, विलेजर्स यानी गांव वालों से, गांव वालों से सभी कीमती चीज़ें और उनके पैसे छीन लेता था। ही यानी वो, कमिटेड यानी करता था, यहाँ पर C O double M I T, commit का मतलब होता है करना, यहाँ पर कमिट की सेकंड फॉर्म कमिटेड है, यानी कि वो करता था। सच यानी ऐसे, सच यानी ऐसे या इस तरह के, क्राइम्स यानी अपराध, डेली यानी रोज, वो इस तरह के क्राइम्स यानी अपराध रोज करता था, रोज करता था। बट यानी लेकिन, at the end, at the end मतलब होता है अंत में, ई एन डी एंड मतलब होता है अंत में, ऑफ यानी के, द डे यानी दिन, यानी दिन के अंत में यानी शाम को, ही यानी वो, डेली यानी रोज, यूज टू, यूज टू देखिए यहाँ पर भी आ गया, यूज टू का मतलब होता है जब कोई व्यक्ति पास्ट में कोई काम करता था तो वहाँ पर यूज टू का यूज होता है। तो क्या करता था, गो यानी जा, जाना, गो का मतलब होता है जाना, तो वो रोज जाता था, वो रोज जाता था, कहाँ जा, कब जाता था, शाम को जाता था। टू अ पॉन्ड यानी एक तालाब के पास, और पॉन्ड मतलब होता है तालाब, एक तालाब के पास रोज शाम को वो जाता था, जो कहाँ था, नियर बाय, नियर बाय यानी पास था, किसके पास था, हिज यानी उसके, कैसल, कैसल मतलब होता है महल, यहाँ ये कैस्टल नहीं है कैसल है, इसको कैसल पढ़ते हैं, कैसल यानी महल। पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ वो रोज तल, एक तालाब के पास जाता था जो कहाँ था, उसके महल के पास था। एंड यानी और, गिव यानी देता था, यहाँ पर G I V E give, give means होता है देना, गिव की सेकंड फॉर्म गिव है यानी देता था। The loaves of bread, loaves of bread का मतलब होता है पाव रोटियां, टू फिश यानी मछलियों को। वन डे यानी एक दिन, ही यानी उसने, गॉट यानी पाया, यहाँ पर G E T get, get मतलब होता है पाना, उसकी सेकंड फॉर्म है गॉट यानी उसने पाया, एन यानी एक, इंजरी यानी एक घाव, इंजरी का मतलब होता है घाव, यानी उसने एक घाव पाया अपने बॉडी पर, कहीं पर उसने एक घाव पाया होगा, तो वही यहाँ पर है, उसने एक घाव पाया, विच यानी जिसने, किसने, उस घाव ने, विच यानी जिसने, लेड यानी ले गया, यहाँ पर L E A D lead मतलब होता है ले जाना, वहाँ यहाँ पर लीड की सेकंड फॉर्म लेड है, लेड यानी ले गया किसको, उस डकैत को, उसके उसके उस घाव ने उसे ले गया कहाँ, हिज डेथ यानी उसकी मृत्यु तक, हिज डेथ यानी उसकी मृत्यु तक, उस घाव ने उसकी मृत्यु तक ले गया, यानी कि वो अब मर गया उस घाव की वजह से। अब देखिए क्या होता है, नाव यानी अब, हिज सोल, हिज यानी हिज यानी उसका, सोल यानी आत्मा, यानी उसकी आत्मा, वॉज बीइंग, वॉज बीइंग का मतलब होता है कि जब कोई कार्य होता जा रहा था, कोई कार्य होता जा रहा था, इस प्रकार का सेंस आता है सेंटेंस में, तो क्या होता जा रहा था, उसकी आत्मा वॉज बीइंग टेकन यानी लेती जा रही थी। यहाँ पर take, T A K E, take मतलब होता है लेना, यहाँ पर टेक की थर्ड फॉर्म है टेकन, चूँकि वॉज बीइंग के बाद जो मेन वर्ब होती है उसकी थर्ड फॉर्म का यूज होता है। तो यहाँ पर उसकी जो आत्मा थी लेती जा रही थी किसे, उस डकैत को, टू हेल यानी कि नर्क, हेल मतलब होता है नर्क, यानी नर्क के पास, नरक के पास उसे लेती जा रही थी, लिए जा रही थी, फॉर यानी के लिए, हिज यानी उसके, मर्सीलेस, मर्सीलेस यानी निर्दयी, जो उसने एकदम खौफनाक काम करता था, दर्दनाक, कि वो गांव वालों के पैसे और कीमती चीज़ें छीन लेता था, उसके खौफनाक एक्ट्स यानी कार्य, एक्ट्स मतलब होता है कार्य, उसके खौफनाक यानी कि दर्दनाक कार्यों के लिए उसकी आत्मा उसे नरक के पास लिए जा रही थी। आगे सडनली यानी अचानक, एन यानी एक, एंजल, एंजल मतलब होता है देवदूत या फिर आप बोल सकते हैं फरिश्ता, यानी एक फरिश्ता, ऑफ यानी का, गॉड यानी भगवान, भगवान का एक फरिश्ता, सेड यानी कहा, said S A Y say, say means कहना होता है, यहाँ पर से की सेकंड फॉर्म है सेड, यानी चूंकि ये पास्ट इनडेफिनिट टेंस है, उसने कहा, क्या कहा, नो मैटर, नो मैटर का मतलब होता है भले ही, आप इसे याद कर लीजिए, जब किसी सेंटेंस में आपको दिखे तो आप समझ जाइए कि यहाँ पर नो मैटर का मतलब होता है भले ही, भले ही, ही यानी उसने, मेड, एम मेड, यहाँ पर M A K E make का मतलब होता है बनाना, यहाँ पर मेक की सेकंड फॉर्म मेड है, यानी उसने बनाया, भले ही उसने बनाया, क्या बनाया, विलेजर्स यानी गांव वाले, और विलेजर्स के ऊपर देखिए एपोस्ट्रोफी एस लगा है, इसका मतलब होता है काके की, और लाइफ यानी जीवन, भले ही उसने गांव वाले के जीवन को बनाया, क्या बनाया, टेरिबल यानी भयानक, भयानक या दर्दनाक, भले ही उसने गांव वाले के जीवन को दर्दनाक बनाया, बट लेकिन on the other hand, on the other hand का मतलब होता है कि वहीं दूसरी ओर। अब इसे अलग-अलग नहीं कर सकते, ये दोनों, ये चारों एक ही हैं, इनका मतलब होता है वहीं दूसरी ओर।
आप ऐसे नहीं पढ़ सकती ऑन मीन्स पर, अदर मीन्स दूसरा, हैंड मीन्स हाथ, ऐसे नहीं। ऑन द अदर हैंड एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, इसका मीनिंग होता है वहीं दूसरी ओर, यानी कि उसने भले ही गांव वाले के जीवन को भयानक यानी कि दर्दनाक बनाया, बट लेकिन वहीं दूसरी ओर ही यानी उसने हैज़, यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट है, हैज़ फेड यानी खिलाया। यहाँ पर F double E D feed, feed मतलब होता है खिलाना, उसकी थर्ड फॉर्म है फेड, फेड मतलब होता है खिलाया। द फिश यानी मछलियों को, उसने मछलियों को खिलाया है, यानी एक तरफ तो उसने बुरा काम किया, वहीं दूसरी ओर उसने अच्छा भी काम किया है। ऐसा किसने कहा? भगवान के देवदूत ने यानी कि फरिश्ते ने। सो तो ही यानी उसको, यानी वो या उसको या उसे या वह, ठीक है। मस्ट, मस्ट भी, मस्ट भी का मतलब होता है कि किया जाना चाहिए, ज़रूर किया जाना चाहिए। मस्ट भी का मतलब होता है ज़रूर किया जाना चाहिए। गिवन यानी देना चाहिए। यहाँ पर give, G I V E N, give की थर्ड फॉर्म में गिवन, गिव मतलब होता है देना, यानी उसे दिया जाना चाहिए। क्या दिया जाना चाहिए? मोर यानी और अधिक, लाइफ यानी जीवन, उसे और अधिक जीवन दिया जाना चाहिए। फॉर यानी के लिए, लिविंग यानी जीने के लिए, यानी कि लिविंग का मतलब होता है जीना, यानी जीने के लिए उसे और अधिक जीवन दिया जाना चाहिए, ऐसा उस फरिश्ते ने कहा। अब देखिए आगे क्या होता है। आफ्टर डेट, आफ्टर डेट का मतलब होता है उसके बाद। इसे आप नोट कर लीजिए क्योंकि मैंने जो लास्ट में मैं word meaning बताऊंगा उसमें मैं वो नोट करने को भूल गया हूँ, तो आप इसे नोट कर लीजिए। आफ्टर डेट का मतलब होता है उसके बाद। ही यानी उसने, ही यानी वो या उसने, लेफ्ट, लेफ्ट यानी छोड़ दिया, L E A V E, L E A V E, leave, leave मतलब होता है छोड़ना, उसकी सेकंड फॉर्म है लेफ्ट, यानी उसने छोड़ दिया। क्या छोड़ दिया? ही यानी अपने, डेवस्टेटिंग, डेवस्टेटिंग का मतलब होता है खौफनाक या दर्दनाक, एक्ट्स यानी कार्य, यानी उसने अपने खौफनाक या दर्दनाक कार्य छोड़ दिए, उसके बाद उसने अपने खौफनाक कार्य छोड़ दिए। फॉर एवर, फॉर एवर मतलब होता है हमेशा के लिए, उसने हमेशा के लिए वे सभी कार्य छोड़ दिए जो गांव वाले के पैसे और उनकी कीमती चीज़ें छीनता था वो ऐसा काम उसने छोड़ दिया। तो गाइस हमें इस स्टोरी से मॉरल क्या मिलती है यानी शिक्षा क्या मिलती है? सिन यानी पाप यानी गुनाह, सिन का मतलब होता है पाप या गुनाह। कैन बी यानी किया जा सकता है, कैन बी का मतलब होता है किया जा सकता है, यानी पाप यानी गुनाह को किया जा सकता है। पल्वराइज्ड, पल्वराइज्ड का मतलब, पल्वराइज का मतलब होता है तबाह करना, उसकी यहाँ पर सेकंड फॉर्म है पल्वराइज्ड, चूँकि ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, यानी कि पाप यानी कि गुनाह को पल्वराइज यानी तबाह किया जा सकता है, मिटाया जा सकता है, नष्ट किया जा सकता है। बाय यानी द्वारा, किसके द्वारा? ह्यूमैनिटी, ह्यूमैनिटी यानी इंसानियत के द्वारा, एंड यानी और, नोबिलिटी यानी महानता, इंसानियत और महानता के द्वारा सिन यानी पाप को पल्वराइज्ड यानी तबाह किया जा सकता है, मिटाया जा सकता है। तो हमें इस स्टोरी से ये शिक्षा मिलती है कि अगर हम कोई बुरा कार्य कर रहे हैं तो उसके साथ अगर कोई अच्छा कार्य कर रहे हैं तो हमारी जो पाप हैं वो धुल सकती हैं, वो मिट सकती हैं अच्छे कार्यों के द्वारा। तो चलिए अब हम देखते हैं इस स्टोरी से हमने कौन-कौन से word meaning सीखे। डकॉइट यानी डकैत, अट्रोशियस यानी अति दुष्ट, इनॉर्मस यानी बड़ा या विशाल, सोल्जर्स यानी सिपाही, डिप्लोरेबल यानी दर्दनाक, एटमॉस्फेयर यानी माहौल, परवैड यानी सब जगह फैल जाना, पास यानी गुजरना, एनी यानी किसी या कोई, एनी यानी किसी या कोई, विलेज यानी गांव, सिटी यानी शहर, ब्रूटली यानी बेरहमी से, स्नैच यानी छीनना, वैल्यूएबल यानी कीमती, थिंग्स यानी चीज़ें, अलॉन्ग विद यानी साथ में, मनी यानी पैसा, विलेजर्स यानी गांव वाले, कमिट यानी करना, क्राइम्स यानी अपराध, डेली यानी रोज, एंड यानी अंत, पॉन्ड यानी तालाब, नियर बाय मतलब पास, कैसल यानी महल, गिव यानी देना, लोफ ऑफ ब्रेड यानी पाव रोटी, इंजरी यानी घाव, लीड यानी ले जाना, डेथ यानी मृत्यु, सोल यानी आत्मा, टेक यानी लेना, हेल यानी नरक, मर्सीलेस यानी निर्दयी, एक्ट यानी कार्य, सडनली यानी अचानक, एंजल यानी फरिश्ता, टेरिबल यानी भयानक, नो मैटर यानी भले ही, ऑन द अदर हैंड यानी वहीं दूसरी ओर, फीड यानी खिलाना, मोर यानी और अधिक, लीव यानी जीना, लीव यानी छोड़ना, डिवस्टेटिंग यानी खौफनाक, फॉरएवर यानी हमेशा के लिए, सीन यानी पाप, पल्वराइज यानी तबाह करना, ह्यूमैनिटी यानी इंसानियत, नोबिलिटी यानी महानता। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आपको इन word meaning में से जो भी word meaning नहीं लगे उसे अपनी कॉपी में नोट कीजिए और डेली दो या तीन word meaning याद कीजिए, जिससे आपकी वोकेबलरी पावर इंक्रीज होगी और आप इंग्लिश जल्द ही सीख जाएंगे। एंड गाइस, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन का निशान है उसे प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिए, जिससे जो भी मेरी नई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप सबसे पहले वीडियो देखकर इंग्लिश सीख सकें। Thank you so much for watching this video guys. Till then take care and goodbye.